हलो बच्चों मैं शशी चंद्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विच चंद्रा में तो बच्चों कैसे हैं आप सभी आशा करती हूँ आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे तो बच्चों जैसा कि आज आज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं बुद्धी मान दादी यानि होश्यार दादी आज हम इस कहानी को पढ़ेंगे और समझेंगे और मजे करेंगे तो ये जो कहानी है आपकी जो गड़ित की बुक है पहली कक्षा की मैत का जादुगर उसके पहले चैप्टर से ली गई है तो चलिए शुरू करती हैं ये कहानी और कहानी को शुरू करने से पहले जरूरी बार के बच्चों यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो च चलिए शुरू करते हैं कहाने बुद्धीमान दादी एक मेमना था यह रहा वह Maimna वह अपनी दादी मान से मिलने जा रहा है यह दादी मान से मिलने जंगल के रास्ते में उसे एक भेडिया मिला कहां है भेडिया देखो भेडिया ये रहा ये रहा भेडिया और ये है महमना देखो भेडिया की दिमाग में क्या आ रहा है भेडिया की दिमाग में आ रहा है ये एक हड़ी बनी हुई है कि अगर ये महमने को खा जाएगा तो ऐसे इसकी हड़ीयों को चबाएगा तो देखो अब भेडिया क्या कहा र और क्या कहा रहा है किर्पया मुझे जाने दो मैं अपनी दादी मा से मिलने जा रहा हूं जब मैं वापस आऊं तो मुझे खा लेना ये देखो ये मैंना सोच रहा है यानि इस भेडिये से कह रहा है तो भेडिया क्या कहता है अच्छा तुम जा सकते हो भेडिया कहता है ठीक ह तुम अपनी दादी मा के याँ चले जाओ, जब वापस आओगे, तभी मैं तुम्हें अब खा लूँगा तो अब जब वह लोटने लगा, जब ये बच्चा वापस लोटने लगा अपने घर की तरफ तो उसने दादी मा को भेड़िये के बारे में बताया देखो ये है इसकी दादी मा, इस मेंने की, तो ये मेंना अपनी दादी मा से कुछ बता रहा है तो दादी मा ने उसे एक उपाय सुझाया, मतलब दादी मा ने क्या करा, उस बच्चे को एक आइडिया बताया चलो अपने आपको इस धोलक में चुपा लो देखो ये री धोलक कौन कह रहा है दादी मा कह रही है मैमने से के चलो अपने आपको इस धोलक में चुपा लो उसने ऐसा ही किया किसने मैमने ने मैमना धोलक में घुसकर बैठ गया दादी मा ने धोलक को सड़क पर लुड़का दिया ये देखो ये लुड़कती हुई आ रही है धोलक मैमने ने भेडिये को अपना इंतजार करते हुए पाया देखो मैमना कहां से देख रहा है मैमना देख रहा है देखो इस धोलक में छोटे छोटे दो छेद है दिख रहे हैं तुम्हें छोट छोटे छेद इन में से वो जाक के देख रहा है कि भेडिया तो रास्ते में मेरा इंतियार करते हुए बैठा है अब भेडिया क्या कहता है इस धोलक से क्या तुमने किसी मैमने को इस तरह पाते देखा है तो अंदर से अवार आती है धोलक के न लुड़कते लुड़कते और उसके पीछे आ रहा है दोड़ता हुआ भेडिया और ये मैमने का घर भी आ गया इससे पहले की भेडिया उसे पकड़ पाता किसे मैमने को मैमने अपने घर पहुँच गया और उसने दादी मा को धन्यवाद दिया यह देखो मेमने ने अपने गेट का घर का दरवाजा भी बंद कर लिया और मेमना यहां से खड़की में से जाक के देख रहा है और यह जो भेडिया है यह बाहर से देख रहा है के इस मेमने ने तो इसको वेफ़कूफ बना दिया ठीक है यह थी स्टोरी आप करते हैं इसकी exercise यहाँ पर दिख रही हैं सारी तिर्भुच की आकरतियां हैं यह कौन सी आकरतियां हैं तिर्भुच की यह देखो यह सारे तिर्भुच बन रहें इसमें अब आपको क्या करना है इनका मिलान करना है यह देखो एक आकरती का आपके लिए मिलान करके बताया गया है ये जो है इसके बराबर है ये और ये आकरती एक जैसी है आकार में और मतलब आकार में ये और ये दोनों आकरती बराबर है और ये आकरती इसके बराबर है आपको ऐसे मिलान करना है फिर उसके बाद आप देखते हैं जो ये वाली आकरती है वो इसके बराबर है ठीक है ये आकरती इसके बराबर है और जो ये वाली आकरती है ये किसके बराबर है ये है देखो यहां छोटी सी एक आकरती बन दी है ये देखो दिखा देते है ये देखो ये आकरती है इसके बराबर ठीक तो आपको ऐसे ये आकरती है मिलानी है ये पहले से दी गई है बुक देखो ये वाली आकरती पहले से दिखाई गई है मिला के फिर आपको ये इससे मिलानी है ये इससे मिलानी है और ये वाली आकरती आपको इससे मिलानी है ठीक है अब देखते हैं अगला अगला भी है एक जैसी आकरतियों को मिलाओ तो अब आपको इसमें भी एक जैसी आकरति या मिलानी है तब चलो एक देखो आपको करके दिखाया गया है ये वाला ठीक है अब आगे का हम खुद करेंगे यह है गोला यानि सरकल यह इससे मिलाएंगे ठीक है और यह क्या है आदा गोला इस आदे गोले को हम इस आदे इसे मिलाएंगे यह क्या है चौकोर तो चौकोर को किस से मिलाएंगे इससे चौकोर से यह तिर्भुज तिर्भुज को मिलाएंगे इस तिर्भुज तिकोने से और यह क्या है आयताकार है तो इसको भी इससे मिलाएंगे ठीक है और यह वाली आकरती किस से मिलेगी इससे ठीक आप चाहो तो इनको अलग-अलग कलर से भी मिला सकते हो देखो, मैं आपको एक-दो मिला करके दिखाते हो ये लाल वाला इससे मिला लो ठीक है, आप देखो पीला वाला इस पीले कलर से ये मिला लो ठीक, और ब्लू कलर से आप ये मिला लो ठीक इससे क्या होता है अलग-अलग आराम से दिखाई देता है इससे ये मिला लो ठीक फिर एक और कलर ले लेते हैं अब ये रह गया इससे ये मिला लेते हैं ये मिल गई आपकी सारी आकरतिया तो चलो अब वीडियो को लाइक भी जरूर कर दो